नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में प्रश्न चार का हल करेंगे। एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज का एक ही आधार और क्षेत्रफल भी एक ही है। यदि त्रिभुज की भुजाएं 26 सीएम, 28 सीएम और 30 सीएम है तथा समांतर चतुर्भुज 28 सीएम के आधार पर स्थित है तो उसकी संगत ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखिए इस प्रश्न में एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज दोनों एक ही आधार, देखिए दोनों एक ही आधार पर स्थित है और दोनों का क्षेत्रफल भी बराबर है, तो इसकी संगत ऊंचाई ज्ञात करना है। ठीक है, तो देखिए इसको हल करते हैं। देखिए मान लेते हैं, माना त्रिभुज में, देखिए इस त्रिभुज में किसी को भी आप ए बी सी मान सकते हैं, इसको ए मान लेते हैं, इसको बी और इसको सी। ठीक है, ए बराबर छब्बीस सी एम, बी बराबर अट्ठाईस सी एम तथा सी बराबर तीस सी एम। ठीक है, देखिए अब इसका अर्ध परिमाप निकालेंगे, सेमी पेरीमीटर। ठीक है, देखिए छब्बीस अट्ठाईस प्लस तीस, इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए इसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा चौरासी, इसको दो से भाग देंगे तो ये हो जाएगा बयालीस। ठीक है, बयालीस C M, semi semi perimeter यानी इसका अर्ध परिमाप निकल गया बयालीस सी एम। ठीक है, अब देखिए अब हीरोन सूत्र से इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। तो देखिए हीरोन सूत्र से त्रिभुज का क्षेत्रफल, देखिए ए बी सी तीनों को यहाँ माइनस कर दिए, देखिए A minus B minus C, देखिए बयालीस को इस तरह लिख सकते हैं, देखिए तीन गुना चौदह, ठीक है, और सोलह को इस तरह लिख सकते हैं चार गुना चार, इसको रहने देंगे, ठीक है, और इसको लिखेंगे दो गुना दो गुना तीन, ठीक है। अब देखिए यहाँ तीन और तीन का जोड़ा बन रहा है, ठीक है, इसको बाहर ले आए, देखिए ये चौदह ये चौदह जोड़ा बन रहा है, इसको भी बाहर ले आए, और ये चार चार का जोड़ा बन रहा है, इसको भी बाहर ले आए, और ये दो दो का जोड़ा बन रहा है, इसको दो बाहर ले आए, ठीक है। अब देखिए इसको गुना करेंगे, चार दूनी आठ, आठ तीन चौबीस गुना चौदह, इसको गुना करने पर ये होगा तीन सौ छत्तीस सी एम स्क्वायर, ठीक है, यानी त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा तीन सौ छत्तीस सी एम स्क्वायर। देखिए इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकल गया। अब देखिए प्रश्न में क्या कर रहा है, दोनों का देखिए समांतर चतुर्भुज और त्रिभुज का क्षेत्रफल दोनों का बराबर है, ठीक है, तो इसका संगत ऊंचाई निकालना। तो देखिए इस प्रकार आप लिख सकते हैं प्रश्नानुसार, देखिए प्रश्न के अनुसार समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है, प्रश्न में दिया हुआ है दोनों का क्षेत्रफल बराबर है, तो देखिए समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, आधार गुना ऊंचाई, ठीक है, संगत ऊंचाई लिखे या ऊंचाई लिखे कोई दिक्कत नहीं। देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल अभी निकालें, देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना आ गया, तीन सौ छत्तीस सी एम स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए आधार यहाँ प्रश्न में दिया हुआ अट्ठाईस सी एम, देखिए समांतर चतुर्भुज का आधार कितना है, अट्ठाईस सी एम, ठीक है। तो देखिए इसको इधर ले आए, ये बारह बार में कट गया, इस प्रकार देखिए ऊंचाई निकल गया बारह सी एम, ठीक है। ठीक है, वीडियो अंत करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और इससे पहले जितने भी वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के प्ले लिस्ट पर जाके देख सकते हैं।